तो आज के हमारी online class में हम बातशीत कर रहे हैं आपके साथ एडवांस एक्सल की फॉर्मेटिंग वाली classes में बात करेंगे कस्टम फॉर्मेटिंग जैसे कि मुझे यहां पर चेक नंबर दिया हुआ है और मुझे इसके अंदर चेक नंबर डालने हैं तो चेक नंबर में क्या है कि इसमें 1236 कर दिया हुआ है यह कि एक्चुली होना चाहिए था 001236 इसके अंदर चेक नहीं कर रहा है इसके लिए हम रोग्ते सिंगल कौ लगाकि इसको टेक्स पार प्रॉलम यह है कि अपूरा तेक्स में करना पुर्ण आप इसको फॉर्म एजायके टेक्स कर दिचे बावा सिंगल को लगाने के जरूती यह पड़ेगी लेकिन प्रॉलम यह तो इसमें क्या है कि हमें कस्टम पर्मेंटिंग में जाना है कस्टम और यहां पर तो इसमें वहां पर क्या हुआ कि जितना डिजिट कम था उतना डिजिट उसने ब्रावर कर दिए बट यहां लखेगा इस वीजबर है उरिजनल नहीं हमने कल भी बताया था आपको कि करता है जो आपका वीजबर है उसी को चेंज करेगा उरिजनल वैलो को चेंज नहीं करता है ठीक है मतलब कि कहीं पर सिंगल कोड में हमने डाल दिया 000085 अब देखने पर दोनों एक जैसे लग रहे हैं क्या पर दोनों ब्रावर नहीं है क्योंकि जब इसको दोनों को जब इक्वल करेंगे तो यहां फॉल्स आए क्योंकि यहां पर मुझे एक्चुल आजाए जो यहां लिखा हुआ उस तरह से ताकि हम इस पर कंडीशनल लगा सके लुक लगा सके तो उस केस में हम टेक्स्ट फॉर्मुला इस्तिमाल करते हैं बड़ टेक्स्ट फॉर्मुले के अंदर में हम वही चीज़ देते हैं जो हमने कस्टम फॉर्मेटिंग में दिया है समझे है और मैं नीचे के तरफ ड्रैग करता हूँ आगया डबल जिरो डबल जिरो एड़ फाइल अब जो यह दोनों आपस में ब्रावर होंगे अगर मैं इनको करता हूँ तो कस्टम फॉर्मेटिंग के किसी वी रिजर्ट को अगर आपको एक्शुल में दिखाना है तो टेक्स्ट फॉर्मुले का इस्तिमाल किया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं माल इसे मुवाइल नंबर मुझे देना है बट मुवाइल नंबर में हमारा प्लॉस नाइन वन अशैप नहीं करता है प्लॉस प्लॉस नाइन वान और डबल जीरो टू फाइब सेवन नाइन तरी डबल एक ने लिया इस तरह का हो गया तो चाहता हूं पर प्लॉस नाइन वन जो है वो आटोमेटिक आ जाए तो फॉर्मेट से लिके कस्टम पर जाओंगा प्लॉस नाइन वान और यहां पर वान टू त्री फॉर फाइब सेख्स सेवन एट नाइन तेन अब यहां में देखिए राइट आगया तो इस तरह से यहां पर आपको नंबर आ जाएगा लेकिन हम दो दस जिरो दे दिए तो क्या हुआ जितना डिजिट मंदेन लिखेंगी उतना कम हो जाएगा तो यहां पर जीरो ना देके आप कस्टम के अंदार प्लस नाइन वान और एक हैस दे दीजिए सब्सक्राइब रखवास हो प्लाइब तो यहां हमारा जो है आगे उसी तरह से मांने जिए यहां आईडी है आईडी में हमने इसको स्रेक्ट किया और कस्टम में आए और यहां 123-123-123-123-123 अब देखिए हम 9 डिजिट डालेंगे तो यहां पर आगे और हैस दिया अब हैस के जगर पर जीरो भी दे सकते हैं जैसे यहां एकाउंट नंबर आप लिखते हैं तो एकाउंट नंबर अगर आपने लिखा आप 9 10 11 डिजिट तक लिखते हैं तो ठीक है जैसे 12 डिजिट डालते हैं वो साइंटिफिक फॉर्मिट में चला जाता है तो यह नंबर शो हो इसके लिए क्या करेंगे इसमें हम हैस देंगे एक हैस दे दिया नंबर शो हो रहा है कहां तक नंबर शो होगा कहां तक नंबर शो होगा यह जानना जोड़ी है तक नंबर शो होगा 15 डिजिट के बाद इतना डिजिट आप डालेंगे वो हो जाएगा आपका 15 डाला जीरो बन जाएगा एक्सल आपका 15 डिजिट से ऊपर की कैलकुलेशन नहीं लेता है ठीक है सिधार जी एक्सल के अंदर में आप यहां पर मैं बता रहा था आप से लॉगाउट हो गया थे अब जाता है कि आप जहें कोई वीजिए से मैं लेजिए एकाउंट नमबर ही है तो इसकाउंट नमबर में आप जहें सब्सक्राइब करेंगे आपको कुछ नहीं करना है कस्तम पर जाकि एक जीरो या एक हैस्ट नमबर कर तक दिखेगा पिप्टीन डिजित तक शिक्स्टीन डिजित जैसे शिक्स्टीन जीट के बाद जितना भी डिजित डालोगे ओजीरो में तर्फ़वट हो जाएगा क्योंकि आपका जो एकसल है और कि डिजित की कैल्कुलेशन के लिए ही बना हुआ है अब यहां पर फिप्टीन डिजित से जड़ा की कैल्कुलेशन और में पर पाता है अचा अब यह भी हमने आपको जीरो हैस के वाले बताया तो जीरो हैस का फंडा है क्या चलिए इसको समझते हैं मैंने यहां पर फिप्टीन हंडेट लिखा बाद मुझे शिप्टीन हंडेट नहीं चाहिए मुझे यहां चाहिए म आर्पी फिप्टीन हंडेट क्या चाहिए पेसल पर नूंबर के साथ ही लिखा हुआ क्यों कि होて अ तो मुझे आको सेम होना चाहिए बत्सुस्थ हना चाहिए आंवा जिक्लिभस तो कि एस केस के सिर्फ के लिए किलिएर्ड press की उंस ने यहाँ इंवर्टेट कवमा में लिखते डिए इज़िए मन में अब इसके आगे कुछ भी नहीं लिखा जीरो है कुछ नहीं दिया तो क्या होगा आपका MRP से होगा आपका फिगर सोने होगा पर एक चुल रहेगा तो आपका फिगर अब इसमें मैं MRP के बाद अगर जीरो लगा देता हूं तो आपका MRP 1500 शो होगा अब एक जीरो लगाओ चाह एक हैस लगाओ से कोई फर्क ले पड़ता है फर्क कब पड़ेगा जब दो जीरो लगाया मैं यहां कोई फर्क नहीं दिखा अब यहां पर फाइप लिखूंगा तो देखिए आपका जीरो फाइप हो गया जीरो फाइप ह अगा तो अगर। अगर रगाओ a यहां जो हुआ छेवारफ नियाट कार यहां भी घ्याने चाहिए, प्री फीज़ कर ने खाले हैं अविद्धी अग्स ने कौन कार। तो यहां पर अगर डबल हैश करते तो कोई फर्क ने पड़ता है तो डबल जीरो जितना जीरो लागे और नंबर के आगे जितना डिजिक तव होगा उतना जीरो अटुमेटिक लगा और जितना डिजिट आपका ज्यादा होगा उतना डिजिट आपको देगा तो करने उतना है कि जीरो जितना लगाओ भी उतना दिखी है जिसे एक्जामपल मैं यहां पर चॉबन रुपी साट पैसे लिखती है तो यहां पर रिखता हूं 64.60 अब मैंने क्या किया इसके उपर कस्टम में यहां दिया रुपीज जीरो हैश और इनवर्ट के कोमा दिया रुपीज फिर डॉट जीरो पैसे ठीक है तो देखें 60 रुपीज अब इसमें क्या होगा कि 5 रुपीज 60 पैसा किया तो यह आपको जीरो फाइब लगा है क्यों क्योंकि मैंने आगे जीरो दिया तो इसमें हमें हैश क्यों लगा है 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 perseverance इसलिए लगाया कि अगर मैं सिर्फ पैसा लिखता तो सिर्फ 0 पी जाता इसमें डबल जीरो में लगा देता तो क्या होता यह होता जिखा हुँ आट तोborg लिखहुँए थिक्रैане कि इसलिए यहां पर हमेरे एक जी रएक हैस दिया और डेंशनल में हमेशा डॉट जी जी किजिएगा तो 50 पर फाइशा दिखेगा जी जब भी जब भी जब देंशनल जांग जी जो तहां जीरो जीरो कहीं इस्तेमाल कीज़ेगा अब यह से माल यह से मैं अपना क्रेंज लिखता हूँ फिटी फाउजन बट ट्वेंटी फाउजन को मुझे इमाउंट इन थाउजन में गन्वर्ट करना है तो मैंने यहां पर क्या किया जस एक हैश एंड कॉमा कर दिया अब देखे 25 हो गया 5 यहां देखे एक्जामपर लेकि मुझे के साथ 5K या 5000 ऐसे टेक्स जोड़ना है तो इन्वर्टेट कॉमा में आप कुछ भी आगिया पीछे लिख सेकते हैं देखे इसके ऊपर चुक कैलकुलेशन होगी और 25 क का ही कैलकुलेशन होगा जैसे मैंने 1000 यहां कर दिया तो देखे 26 के आ रहे है ऐसे मा लिखे कि मैंने अगर कोई लंबा एमाउंट लिख दिया मिलियंस में तब क्या होगा तो उस केस में हमें अब देखे बड़ा एमाउं लिखे करते हैं चार्ट करते हैं लिखे चार्ट विखे करें तक रॉट लिखे हो ता पर लिखे हमारी पर चोटा कर से ताकि यह जंड वस्पर कर सकते हैं आप आप मिलियंस कुष्ण तो यह आपका, यह अलग है, तो इसको ए परसुनिटिल फॉमेटिंग देते हैं, तो इसली आप कम्पेर कर पा रहे हैं ना सर, कि यह बरा है, यह बरा है, अगर इसकी को अगर मैं जेनरल फॉमेट कर दूंगा, तो क्या होगा, अपर पता नहीं, तुरह से तो इसके अंदर, इसलिए हम इसको करते हैं, इस तरह की डेसमेल से, उसके बाद हम बात करते हैं, अगर आपने यहां लिखा, तो आपना फॉमेट चाहिए, तो बना बनाया फॉमेट तो हैं ही, आप लही सकते हैं, लेकि इसकी अलावा कस्टम के अंदर में आप DD MMYY, अब DD में एक DD करोगे, यहां पे ध्यान दिखेगा, यहां उपर दिखेगा, आपको यह दिखेगा, सेंपल दिखेगा, तो अगर आपने एक DD किया, तो यहां देखे, 28 दा रहा है, मतला की आपका नमबर आएगा 123 के फॉमेट में, दो DD करते हैं, तो यह आपका आएगा, 28 जो आ आता है, चार करते हैं, तो यह आपका, तीन करते हैं तो आपका क्या आएगा, Tuesday, जो दे है उसका, शौट जिसे संदे का इसमें, बंदे का जो हो, ठीक है, चार करते हैं के दिखेगा, से मंध का है, आप महीना में से ऐसा ही होता है, और यह, अब इसको आप अपने हिसाब से जैर से मर्जी और से अरेंज कर सकते हैं, इसको आगे पीछे, पीछे आगे, डैस के ज़़वापे, कॉमा, कॉमा ज़वापे, सरैस, कुछ भी द बना सकते है, से मुझी तरह से टाइम में होता है, यや हमारी को आउना में निट कर दिया, तो आप कस्टम में जाएंगे, तो कस्टम में यह, HMMM, और सकन के लिए हमारा ऐसे सो होता है, सकन के में क्या होता है, ऐसे सोता है, तो यहां पर एम श्लैश पी एम लिखेंगे तो एम पी एम भी आएगा बट टाइम को मुझे कनवर्ट करना है जैसे 10 बच्के 10 गंटे 20 मिनट है तो मुझे इस 10 गंटा 20 मिनट को मिनट में कनवर्ट करना है तो बहुत साल हो क्या करते है आवर से आवर निकालते है फिर मल्टिप्लाइब ब्लस ट्वेंटी करते है उससे बेटर है कि आप टेक्स्ट फॉर्मुला इस्तमाल करें और स्क्व तो कोई डाउट है आपको शिधार चीज में आपको डाउट है सर तो यह देखिए जो कंडिक हमने आपको बताया था कि हर टॉपिक को बेसिक पहले प्राएंगे फिर एडवांस प्राएंगे तो इक अब एडवांस पढ़ने के लिए आपको एक आर्टिकल पढ़ना पढ़े तो यहां पर हम कस्टम ओमेट का एक मेल आपको कर रहे हैं ठीक है यह लिंक है और वीडियो भी है इसको फॉर्बट करते हैं आपको इसको एक बार इसकी लिंक पर जो दिया गया है इस पर में क्लिक करें बताई देता हूं है और सिदार जाब की मिल आइडी क्या है कि आई एन फो एक वाच्ट कर देंगे जूम के ओकिप कि अच्छिए अच्छिए प्रकित शीए अच्छिए वाच्छिए ठीक है और आपका इमने डिजीजे दिजीजे सर विपिन रीपिन अधिम्री यह सर विपिन के आर के आर इस लिंक में है इसको देखिए और इसके नीचे आपको दिखर आपको प्रदाय जागा पूरा अब आप देखिए यहां पर पूरा दीया हुआ तो कि कश्नमों बलती में क्या कोड डालने पर क्या होता है कोच चीज़ी में बताई है कुछ चीज़ी इसको पर लीजिएगा फिर इसका डृटेल में हैं आपको कल बताएगा साथ में आपको वीडियो भी बेजा है उसको भी आप बदिया हाद धिया आग निया एकिले चिले के रादो